आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे septic abortion के बारे में कि एक्चुअल में septic abortion क्या होता है, कौन-कौन से ऐसे Causes होते हैं जो septic abortion को कॉज करते हैं, septic abortion के कंडीशन में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोस करते हैं और इसमें क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, ये सारा कुछ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली है, सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। कैसे यहाँ पर हम प्रीवियस वीडियो में threaten abortion, inevitable abortion, complete और इनकम्प्लीट एबॉर्शन, हैबिचुअल और रिकरेंट एबॉर्शन, मिस्ड एबॉर्शन के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि एक्चुअल में septic abortion क्या होता है। गाइस यहाँ पर जो septic abortion है ये एक टाइप का एबॉर्शन है जो इन्फेक्शन के कारण देखने को मिलता है। गाइस यहाँ पर septic abortion के कंडीशन में होता क्या है कि जो वुमेन का यूट्रस होता है और उस यूट्रस में जो कंटेंट होता है, मतलब जो फीटस होता है, प्लेसेंटा होता है, इसमें इन्फेक्शन होने के कारण जो एबॉर्शन देखने को मिलता है, इस टाइप के एबॉर्शन को हम लोग septic abortion बोलते हैं। गाइस यहाँ पर जो septic abortion है ये मोस्ट कॉमनली इनकम्प्लीट एबॉर्शन देखने को मिलता है। इनकम्प्लीट एबॉर्शन का मतलब ड्यूरिंग एबॉर्शन कुछ टिश्यूज़ या फिर कुछ, अ, फीटस का कुछ पार्ट अगर यूट्रस के अंदर ही रह जाता है तो उस टाइप के एबॉर्शन को इनकम्प्लीट एबॉर्शन बोलते हैं। तो यहाँ पर जो septic abortion है ये कई बार इनकम्प्लीट, मोस्टली जो है इनकम्प्लीट एबॉर्शन देखने को मिलता है, या फिर कई बार थ्रेटन और इनविटेबल एबॉर्शन भी देखने को मिलता है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पर जो यूट्रस का इन्फेक्शन है ये कई बार एक्स्ट्रा यूटेराइन प्लेसेस पर स्प्रेड हो जाता है। एक्स्ट्रा यूटेराइन प्लेस का मतलब यहाँ पर, अ, जो एब्डोमिनल रीजन है, जो पेल्विक रीजन है, वहाँ पर इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाता है, या फिर कई बार अदर डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में जो इन्फेक्शन है वो स्प्रेड हो जाता है, जिसके कारण यहाँ पर सेप्टिसीमिया देखने को मिलता है। गाइस सेप्टिसीमिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें वुमेन की जो लाइफ है वो काफ़ी डेंजरस स्टेट में पहुँच जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर हम Clinical Grading की भी बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो septic abortion है इसकी थ्री ग्रेड होती हैं। फर्स्ट ग्रेड में क्या होता है कि जो इन्फेक्शन होता है वो यूट्रस के लोकलाइज्ड एरिया में ही रहता है। सेकेंड स्टेज में क्या होता है, मतलब सेकेंड ग्रेड में क्या होता है कि जो इन्फेक्शन होता है वो पेल्विक स्ट्रक्चर्स में स्प्रेड हो जाता है। और यहाँ पर थर्ड ग्रेड में क्या होता है कि जो इन्फेक्शन होता है वो पेरिटोनियम मेम्ब्रेन में स्प्रेड हो जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर ग्रेड थर्ड में सेप्टिक शॉक जैसी सीरियस कंडीशन डेवलप हो जाती है।
नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं Causes की, रिस्क फैक्टर्स की, कौन कौन से ऐसे Causes हैं, कौन कौन ऐसे रिस्क फैक्टर हैं जो Septic Abortion को कॉज करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कि कौन कौन से ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो इन्फेक्शन या फिर Septic Abortion को कॉज करते हैं। गाइस यहाँ पर कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जैसे कि anaerobic streptococci, tetanus bacilli, E coli, Klebsiella और हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई, स्यूडोमोनास, स्टेफाइलोकोकस, ये कई सारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो इन्फेक्शन या फिर Septic Abortion को कॉज करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर रिस्क फैक्टर्स की बात करें तो कई सारे ऐसे रिस्क फैक्टर हैं जिनके कारण जो बैक्टीरिया है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो यूट्रस के अंदर इंटर कर जाता है और वहाँ पर इन्फेक्शन कॉज करता है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट रिस्क फैक्टर है वो है इलेक्टिव एबॉर्शन। इलेक्टिव एबॉर्शन का मतलब जो वुमेन है वो अगर अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से एबॉर्शन करवा रही है तो उसको इलेक्टिव एबॉर्शन बोलते हैं। कहीं यहाँ पर एबॉर्शन करते समय ड्यूरिंग एबॉर्शन अगर अनक्लीन टूल्स का यूज़ किया गया है तो उस टाइम पर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो यूट्रस के अंदर इंटर कर जाता है और वहाँ पर इन्फेक्शन कॉज करता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रिस्क फैक्टर है वो है आईयूडी, इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस या फिर contraceptive devices. Contraceptive devices insert करते समय या फिर रिमूव करते समय जो इन्फेक्शन है वो स्प्रेड हो सकता है, जो बैक्टीरिया है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो यूट्रस में इंटर कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है, जो रिस्क फैक्टर है वो है एसटीडी डिजीज़। कई सारी ऐसी एसटीडी डिजीज़ होती हैं जिनके कारण यहाँ पर जो बैक्टीरिया है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो इंटर कर जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रिस्क फैक्टर है वो है इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन। इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन का मतलब ड्यूरिंग अबॉर्शन अगर कुछ टिश्यूज या फिर कुछ फीटस का पार्ट यूट्रस के अंदर ही रह जाता है तब उस टाइम पर इन्फेक्शन हो सकता है। सो गाइस ये कुछ रिस्क फैक्टर हैं, Causes हैं जिनके कारण Septic Abortion कॉज होता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की, यानी कि सिम्टम्स की, कि कौन-कौन ऐसे सिम्टम्स हैं जो आपको Septic Abortion की कंडीशन में देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पर फीमेल में फीवर देखने को मिलेगा, क्योंकि इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन का जो फर्स्ट साइन होता है वो फीवर होता है। तो यहाँ पर फीमेल में हाई ग्रेड फीवर देखने को मिलेगा, greater than 101 degree Fahrenheit. Okay, next यहाँ पर फीमेल में लोअर एब्डोमिनल पेन देखने को मिलेगा, फीमेल में सीवियर लोअर एब्डोमिनल पेन देखने को मिलेगा और यहाँ पर फीमेल में एब्डोमिनल क्रैम्प्स देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में बैक पेन देखने को मिलेगा और यहाँ पर फीमेल में हैवी और माइल्ड वेजाइनल ब्लीडिंग देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में फाउल स्मेलिंग वेजाइनल डिस्चार्ज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर फीमेल में अगर सिम्टम्स की बात करें तो सीरियस कंडीशन में, मतलब सेप्टिक शॉक के कंडीशन में कई सारे सिम्टम्स सेप्टिक शॉक के देखने को मिलेंगे। मतलब septic abortion के थर्ड ग्रेड में जो फीमेल होगी उसमें हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा। हाइपोटेंशन का मतलब लो ब्लड प्रेशर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर फीमेल में हाइपोथर्मिया देखने को मिलेगा। हाइपोथर्मिया का मतलब लो बॉडी टेम्परेचर। नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में ओलिगूरिया देखने को मिलेगा। ओलिगूरिया का मतलब जो यूरिन का आउटपुट है वो डिक्रीज देखने को मिलेगा। और यहाँ पर फीमेल में रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस जैसी सीवियर प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की, इन्वेस्टिगेशंस की, कि कौन कौन ऐसे डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जिनसे हम septic abortion को डायग्नोज कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर फीमेल की हम मेडिकल हिस्ट्री कलेक्ट करते हैं। मेडिकल हिस्ट्री कलेक्ट करने के साथ साथ फीमेल का फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर डॉक्टर के द्वारा पेल्विक एग्जामिनेशन किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है वो है ब्लड कल्चर टेस्ट। जो फीमेल होती है, जो वुमेन होती है, उसमें ब्लड कल्चर टेस्ट करवाते हैं। ब्लड कल्चर टेस्ट से ये पता चलता है कि जो इन्फेक्शन है वो किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल का ब्लड टेस्ट करते हैं, जैसे कि कंप्लीट ब्लड काउंट। फीमेल में अगर इन्फेक्शन होगा तो वहाँ पर जो डब्ल्यूबीसी का काउंट है वो इंक्रीज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में अल्ट्रावेजाइनल सोनोग्राफी करवाते हैं या फिर कई बार एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है। लास्ट में यहाँ पर बात करते हैं हम ट्रीटमेंट की कि septic abortion की कंडीशन में एक फीमेल को क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। गाइस यहाँ पर सबसे पहले जो फीमेल होगी उसमें ब्लड प्रेशर और यूरिन आउटपुट को मेंटेन करने के लिए फीमेल में इंट्रावेनसली फ्लूइड एडमिनिस्टर किया जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में जो इन्फेक्शन है वो अगर फर्स्ट ग्रेड का है तो उस कंडीशन में फीमेल में एम्पीसिलिन और एमॉक्सिसिलिन 500 mg और इसके साथ साथ जेंटामाइसिन 500 mg administer की जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर फीमेल में अगर जो इन्फेक्शन है वो सेकंड या फिर थर्ड ग्रेड का है तब उस कंडीशन में फीमेल में सेफ्ट्रिक्जिम 500 mg और जेंटामाइसिन 60 से 80 mg, इसके साथ साथ 500 mg Metrogyl administer की जाती है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो वुमेन है उसके यूट्रस में अगर कुछ रिमेनिंग मटेरियल है, रिमेनिंग टिश्यूज़ हैं, तो उन रिमेनिंग टिश्यूज़ को रिमूव करने के लिए Dilation and curettage procedure perform किया जाता है। डायलेशन और क्यूरोटेज प्रोसीजर के हेल्प से जो रिमेनिंग टिश्यूज़ है, जो रिमेनिंग मटेरियल है, उसको यूट्रस से रिमूव किया जाता है। इसके साथ साथ यूट्रस को क्लीन भी किया जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर ये जो एंटीबायोटिक्स थेरेपी है ये अगर रिस्पॉन्ड नहीं करती है, काम नहीं करती है, तब उस कंडीशन में फीमेल में सर्जरी परफॉर्म की जाती है। अगर यहाँ पर जो फेलोपियन ट्यूब है, जो ओवरी है, वहाँ पर अगर अब्सेस बन गया है, अब्सेस डेवलप हो गया है, तब उस कंडीशन में फीमेल में हिस्ट्रेक्टॉमी प्रोसीजर परफॉर्म किया जाता है। हिस्ट्रेक्टॉमी एक सर्जरी होती है जिसमें फीमेल का यूट्रस, उसके साथ साथ जो फेलोपियन ट्यूब है और जो ओवरी है, इसको कम्प्लीटली परमानेंटली रिमूव कर दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर अगर फीमेल में आर एच निगेटिव प्रेगनेंसी है तब उस कंडीशन में आर एच इम्यून ग्लोबुलिन को इंजेक्शन दिया जाता है। ओके, तो ये था ट्रीटमेंट मैनेजमेंट। आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहती हैं। Thank you.